नमस्कार दोस्तों, आप सभी कैसे हैं? कोरोना के इस दौर में आप सभी स्वस्थ होंगे, ऐसी ही हमारी आशा है। आप स्वस्थ रहें और अपने परिवार वालों को भी स्वस्थ रखें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दिल्ली स्टेट बोर्ड में Delhi subordinate services selection board के द्वारा 7000 से ऊपर पोस्टें निकाली गई हैं। जो आपका नोटिफिकेशन आप यहां पर देख रहे हैं, यह 12 मई यानी कल का नोटिफिकेशन है और जो इसकी आपकी लास्ट डेट होगी वह लास्ट डेट आपकी होगी 24 जून 2021 और जो आपका एप्लीकेशन डेट ओपन होने की है वो है आपकी 25 मई 2021। तो इसमें 7000 से जो ऊपर पोस्टें हैं उसमें आप यहाँ पर देख रहे होंगे, देखिए directorate of education, education department में आई है, जैसे टीजीटी पीजीटी की जो आपकी पोस्टें हैं, यहाँ पे मैक्सिमम जो आपकी है टीजीटी की पोस्टें हैं। देखिए आप ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर हिंदी है, हिंदी मेल फीमेल है, नेचुरल साइंस मेल फीमेल है, मैथ्स मेल फीमेल है, सोशल साइंस मेल फीमेल है। उसके बाद जो टीजीटी आपका बंगाली मेल चाहिए, फिर वहां पर आपका जो असिस्टेंट टीचर प्राइमरी में, असिस्टेंट टीचर नर्सरी, उसके बाद आपका जो junior secretariat assistant LDC, counsellor, head clerk, assistant teacher primary, patwari, ये जो सभी पोस्टें हैं, ये सभी पोस्टें हैं 7000 से ऊपर हैं। इसके बारे में हम अभी आगे देखते हैं और अगर आप उत्तराखंड से हैं तो आप भी इसको भर सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम चलते हैं आगे। पर्टिकुलरली अगर हम एडवर्टीजमेंट की बात करें, पर्टिकुलर पोस्ट की बात करें, तो मैं आपको यहाँ पर एक बता देता हूँ और बाकी जो इसका आपका पीडीएफ का लिंक है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं और इसको आप फिर देख सकते हैं। तो जैसे सबसे पहले अगर हम बात करते हैं जो टीजीटी हिंदी फीमेल है, यहाँ पर कुल मिला के 551 पोस्ट हैं, जिसमें आपका ईडब्ल्यूएस की 26, अनरिजर्व की 310, ओबीसी 91, एससी 39 और एसटी आपके 85 हैं। और यहाँ पर आपको देखिए एसेंशियल में बीए ऑनर्स चाहिए, आप यहाँ पर देख सकते हैं, या एमआईएल में कोई आपकी ओरिएंटल डिग्री चाहिए, तो आप नॉर्मल जो सारी चीजें वो देख सकते हैं। एक यहाँ पर आपका और है जो आपका क्या होना चाहिए, सीटेट क्वालिफाई होना चाहिए। तो अगर आपके पास सीटेट है तो आप यह काम कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो डिग्री डिप्लोमा इन टीचिंग ये आपके पास होना चाहिए, ठीक है। और एज की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो एज आपकी 32 साल से नीचे होनी चाहिए। और जो आपकी यहाँ पर पे स्केल होने जा रहा है वो 9300 से लेके 34,800 तक, जिसमें आपका जो ग्रेड पे लगेगी वो आपका 4600 की लगेगी। इसी प्रकार दोस्तों अगर हम आगे देख के चलते हैं, आगे जो हमारा यहाँ पे टीजीटी हिंदी मेल के लिए है, टोटल 556 पोस्ट हैं, इसमें भी आपका सीटेट चाहिए, 32 साल की एज होनी चाहिए। फिर आपका हम टीजीटी नेचुरल साइंस मेल की बात करें तो कुल मिला के 1040 पोस्ट हैं, ठीक है। उसमें भी आपका सब कुछ जो सीटेट वगैरह नॉर्मल जो सारी चीजें वो चाहिए। इसी प्रकार से आप आगे और भी समस्त चीजें देख सकते हैं। अब इसके लिए तो आपको यहाँ पर जो एप्लीकेशन है, जो आपको पीडीएफ फॉर्म है वो आपको डाउनलोड कर लेना चाहिए। और बाकी इसमें मेन मेन चीजें मैं आपको बताता हूँ कि आपकी फीस कितनी लगेगी और जो सारी चीजें हैं वो कितना लगेगी। एक यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जो आपका ये असिस्टेंट टीचर जो प्राइमरी है इसके लिए जो एज होनी चाहिए वो आपका थर्टी ईयर होनी चाहिए। इसी प्रकार असिस्टेंट टीचर नर्सरी, इसके लिए भी आपकी एज जो है थर्टी ईयर से कम होनी चाहिए। सिमिलरली एलडीसी के लिए आपका अट्ठारह साल से लेकर सत्ताईस साल के बीच में होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद काउंसलर की अगर हम बात करें, काउंसलर की तीस साल, हेड क्लर्क की अगर हम बात करते हैं, हेड क्लर्क तीस साल, असिस्टेंट टीचर प्राइमरी आपका थर्टी ईयर्स, पटवारी की भी यहाँ पर पोस्टें निकली है, पटवारी के लिए आपका जो एज लिमिट होनी चाहिए वो इक्कीस साल से लेके सत्ताईस साल तक होनी चाहिए। अब यहाँ पर आप देखिए, जो अगर आपको अप्लाई करना है आप केवल ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, अदर मोड में आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पर जितने भी आपके जो एग्जाम्स होंगे वो सभी एग्जाम्स आपके दिल्ली एनसीआर में होंगे। और इसके लिए जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है D S S B online dot N I C dot in. यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी जो फीस है, फीस मात्र आपका सौ रुपये रखी गई है। और उसके अलावा जो वुमेन कैंडिडेट्स हैं, जो S C, S T, P W D, ex serviceman है, उनके लिए यहाँ पर कोई भी फीस नहीं है, वो आप सारी चीजें देख सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन की, तो यहाँ पर आपके दो एग्जाम होंगे, one tier two tier examination होगा। उसमें जो सिलेबस है वो सिलेबस मैं आपको बताता हूँ। जनरली आपका जो सिलेबस है उसमें जनरल अवेयरनेस है, जनरल साइंस है, वो सारी चीजें आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो एग्जामिनेशन क्वेश्चंस हैं वो आपका दोनों लैंग्वेजेस में आएंगे, हिंदी में भी आएगा और आपका इंग्लिश में भी आएगा, वो आप वहाँ पर डिटेल में देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर ये सिलेबस की अगर हम बात करते हैं तो देखिए जो आपका जनरल टेक्निकल एग्जामिनेशन है वन टायर में, ठीक है, वन टीयर में, ठीक है, वो आपका जनरल अवेयरनेस है, इसमें एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे, general intelligence and reasoning ability है, अर्थमेटिक न्यूमेरिकल एबिलिटी है जिसमें LCM, HCF, data interpretation, decimal, simplification, ratio, proportion, percentage, फिर हिंदी लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन ये आपका आएगा, इंग्लिश लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन ये आपका मिलेगा, ठीक है। उसके बाद जो आपका सेक्शन बी वाला पार्ट है वो आपको देखना पड़ेगा। फिर जो आपका टू टायर जनरल सिटी आपका है, टू टीयर आपका एग्जामिनेशन है, उसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप यहाँ पे देखिए, the candidate must be a citizen of India, मतलब आप अगर कहीं उत्तरा भारत में कहीं भी हैं तो आप इस एग्जाम को भर सकते हैं। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा आप लोगों को ओबीसी कैंडिडेट्स को बता दूं, अगर आप आउटसाइडर ओबीसी हैं, मतलब अगर आप दिल्ली के नहीं हैं, आप अदर स्टेट के हैं, तो आपको वहां पर अनरिजर्व कैटेगरी में ही माना जाएगा, आप वहां पर रिजर्वेशन का फायदा नहीं ले सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो ये सारी चीजें हैं ये आप देख सकते हैं, एज रिलैक्सेशन भी है। उसके बाद पर्टिकुलरली यहाँ पर जितने भी आपके नोटिफिकेशन है वो सारे नोटिफिकेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप इस फॉर्म को भरना चाहें, और मैं तो आपको एडवाइस करूंगा कि अगर आप यहाँ पर एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं तो आपको यह फॉर्म भर लेना चाहिए। यह शुरू होगा आपका 25 मई 2021 से और जो क्लोजिंग डेट है वो आपका 24 जून 2021 रहेगी। तो दोस्तों इसी आशा में कि आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे होंगे, मैं वीडियो कंप्लीट करने से पहले एक बार फिर से कहना चाहूंगा, इस समय आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, अपने परिवार का, अपने सभी सगे संबंधियों का ध्यान रखिएगा। घर से बाहर कम निकलिए, लेकिन मेहनत में कमी मत रखिए, घर में बैठ के पढ़िए। और अगर आप हमारे online classes से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारी ऐप Vedashree Learning app को डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं मिलता हूं फिर आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत, जय उत्तराखंड।